तो आज की इस वीडियो में हम पिछली वीडियो को कंटिन्यू करते हैं जिसमें एक्सरसाइज 14.2 के हमने क्वेश्चन नंबर 12 तक कर लिए थे, अप्लाइड मैथमेटिक्स Class 11। तो आज हम थर्टींथ क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। थर्टींथ क्वेश्चन में कहता है कि man invest rupees 1200 for 2 years, दो साल के लिए उसने बारह सौ रुपये इन्वेस्ट किए Compound Interest के हिसाब से। After 1 year the money amount to rupees this, एक साल के बाद पैसा इतना हो गया। तो find the interest for the second year correct to the nearest rupees. तो जो सेकेंड ईयर था उसका इंटरेस्ट कितना बनेगा ये निकालो आप। तो अब यहाँ पर इसने कहा कि भाई एक साल के बाद जो पैसा था ना वो इतना हो गया। जब हम एक साल का इंटरेस्ट निकालते हैं तो चाहे आप सिंपल इंटरेस्ट से निकालो या कंपाउंड से निकालो, दोनों इंटरेस्ट सेम होते हैं। तो यानी जो एक साल का इंटरेस्ट ये दे रहा है तो इसका मतलब हुआ टोटल अमाउंट ये दे रहा है, तो इंटरेस्ट कितना बना एक साल का, interest for first year 1275 में से 1200 आप माइनस कर दो तो आपके पास 75 रुपीज़ का इंटरेस्ट बनेगा एक साल का। अब ये एक साल का है तो चाहे आप इसे कंपाउंड कह लो चाहे सिंपल कह लो, बात एक ही है। अब हम सिंपल कहेंगे क्योंकि सिंपल का फार्मूला आसान है तो हम सिंपल कहेंगे। तो सिंपल इंटरेस्ट का जो फार्मूला होता है उसके हिसाब से प्रिंसिपल रेट इनटू में टाइम डिवाइडेड बाय 100। तो जो इंटरेस्ट है हमारे पास 75 रुपीज़ का है और प्रिंसिपल बारह सौ रुपये का है। रेट हम निकाल लेते हैं किस रेट से था पैसा और एक साल के लिए निकालो तो आर आ जाएगा इधर, यानी 75 अपॉन में 12। तो तीन से काट देते हैं इसे, तीन चौक बारह और पच्चीस तीन पचहत्तर, चार छः चौबीस, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, यानी आर बनेगा इसका 6.25%। अब ये कह रहा है कि find the interest for the second year, दूसरे साल के लिए इंटरेस्ट कितना होगा। अब दूसरे साल का देखो प्रिंसिपल आपके पास ये बन चुका है 1275, दूसरे साल का प्रिंसिपल हो गया, प्रिंसिपल फॉर सेकेंड ईयर। तो इसको मैं Compound Interest वाले फार्मूले से करने की बजाय इसको मैं सिंपल इंटरेस्ट वाले से फार्मूले से ही करता हूँ, क्योंकि प्रिंसिपल मेरे पास दूसरे साल का ये है और रेट हमारे पास 6.25 की जगह आप 25 अपॉन फोर ही लिख लो और टाइम यहाँ पर हम रखेंगे एक साल, ठीक है, डिवाइडेड बाय 100। तो कोई फ़ायदा तो ऐसा हुआ नहीं कि ये पूरा पूरा कटा, तो चलो 4 पे कट गया, ये आ जाएगा 16 और सिक्सटीन सेवन जा वन हंड्रेड ट्वेल्व और वन टू सेवन को वन टू सेवन फाइव को आपको 16 से करना है डिवाइड, तो सिक्सटीन नाइन जा वन फोर्टी फोर सिक्सटीन सेवन, ये राउंड ऑफ करेंगे तो सिक्सटीन सेवन जब वन हंड्रेड ट्वेल्व होता है तो ऑलमोस्ट इसके बराबर ही आ रहा है, तो आप सीधा ये ले लो सेवेंटी नाइन पॉइंट सेवन ज़ीरो, ठीक है। तो ये इंटरेस्ट बनेगा उसका सेकेंड ईयर का। तो find the interest for the second year, तो ये आ गया आपके पास सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट सेवेंटी नाइन रुपीज़ सेवेंटी पैसे, और इसको और राउंड ऑफ करना है क्योंकि इसने नियरेस्ट रुपीज़ में बोला है, तो ये बन जाएगा रुपीज़ एटी। उसके बाद चलते हैं next question number, question number fourteen पर। इसमें आपसे पूछा है कि एट व्हाट रेट परसेंट, यहाँ पर रेट परसेंट आपको बताना है। Compound interest will rupees this to amount to rupees this, यानी इतना पैसा हमारे पास था और वो इतना हो गया, तो किस रेट से हुआ ऐसा, ये हमें निकालना है। तो अब यहाँ पर फार्मूला लगाओ कंपाउंड अमाउंट का, प्रिंसिपल वन प्लस में R upon hundred raise to power N. अब जो अमाउंट है वो है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, प्रिंसिपल है two three zero four, one plus R हमें निकालना है और टाइम दे रखा है कितना, दो साल। तो इसको आप इधर लाओ पहले, वन प्लस आर अपॉन हंड्रेड। अब यहाँ पर देखो कि ये जो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड और ये टू थ्री ज़ीरो फोर है, जब भी आप आर निकालना होगा ना तो जो पावर यहाँ पर बनेगी वही पावर आपकी यहाँ पर बननी चाहिए। अगर मैं फिफ्टी का स्क्वायर करूँगा तो ये आएगा, और अगर मैं फोर्टी एट का स्क्वायर करूँगा तो टू थ्री ज़ीरो फोर आ जाएगा। आप फिर भी स्क्वायर निकाल के चेक कर लेना कि कहीं पर कुछ गड़बड़ ना हो। एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, एट फोर ज़ा थर्टी टू और सिक्स थर्टी एट हो गया, फोर एट ज़ा थर्टी टू, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और थ्री नाइनटीन, तो बन रहा है ये। तो इसको आप लिख दो ऐसे फिफ्टी अपॉन में फोर्टी एट का होल स्क्वायर। अब ये होल स्क्वायर से होल स्क्वायर ख़त्म हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा फिफ्टी अपॉन फोर्टी एट। और हो सकता है कि ऐसे स्क्वायर ना बन रहा हो, काटने के बाद बने कुछ ना कुछ, लेकिन बन ज़रूर जाएगा। यहाँ से आप इसको कैंसिल कर दो, दो से कट जाएगा, वन को इधर लाओगे twenty five upon twenty four minus one, इसको एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे आएगा वन अपॉन ट्वेंटी फोर। तो आर की वैल्यू बनी हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी फोर। चार से काटते हैं, छः से इसको डिवाइड करोगे, छः चौक चौबीस, कितना बचेगा आपके पास, एक बचेगा, फिर छः कम छः, पूरा पूरा तो जाएगा नहीं, तो इसको आप मिक्स फ्रैक्शन में लिख दो four and one by six, वो बेटर रहेगा, four and one by six percent. ऐसे ही छोड़ा हुआ है बुक में भी, क्योंकि डेसिमल में निकालोगे तो पूरा तो कटेगा ही नहीं वो।
फिफ्टीन क्वेश्चन में कहता है कि एक sum compounded annually becomes twenty five upon sixteen time of itself, यानी जितना प्रिंसिपल था उसका twenty five upon sixteen times बन जाएगा दो साल के अंदर। तो determine the rate interest per annum, यानी यहाँ पर जो प्रिंसिपल को अगर आप एक्स लोगे तो जो अमाउंट होगा ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन में सिक्सटीन एक्स। ठीक है, टाइम दो साल का दे रखा है, वही वाला फार्मूला लगा दो अमाउंट का ही। Amount equals to principal one plus rate upon hundred की पावर टू। इस एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा और ये बन जाएगा फाइव अपॉन फोर का स्क्वायर। तो दोनों तरफ स्क्वायर रूट कर देंगे, यहाँ फाइव अपॉन फोर बचेगा, इधर one plus R upon hundred, one को यहाँ लाके आप माइनस करना तो ये आ जाएगा वन अपॉन फोर, पच्चीस पे कटेगा तो आर की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी फाइव परसेंट। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें भी आपसे आर ही पूछा गया है। Determine the rate of interest for a sum that becomes this itself in one and half year compounded semi annually. अब यहाँ कंपाउंडेड सेमी एनुअली कर दिया तो एन को आपको वन एंड हाफ नहीं रखना, एन को रखना है आपको थ्री। ठीक है, और आर को आप या तो पहले ही डिवाइड कर लो या जो भी आंसर आएगा उसको बाद में मल्टीप्लाई कर दो। आर का हम क्या करते हैं, जब भी हम कंपाउंडेड सेमी एनुअली करते हैं तो आर का मतलब होगा कि भाई वो साल में दो बार हो रहा है। अब साल में दो बार होने का मतलब है कि या जो आर होगा उसको आप आर अपॉन टू क्वेश्चन के स्टार्टिंग में लिख लो, या फिर आप उसको आर की तरह यूज़ करो और आंसर क्या जब आ जाएगा तो उसको लास्ट में टू से मल्टीप्लाई कर दो। दोनों में से कोई भी तरीका आप यूज़ कर सकते हो। तो अमाउंट की जगह मैंने रखा टू वन सिक्स अपॉन में one two five x, principal हो गया एक्स और वन प्लस में अभी हम इसको आर ही रख लेते हैं और यहाँ पर हो जाएगा तीन साल, इससे कैंसिल, ये बनेगा सिक्स अपॉन फाइव का क्यूब, क्यूब से cube cancel, six upon five equals to one plus R upon hundred. ठीक है, यहाँ से माइनस करोगे तो वन अपॉन फाइव आ जाएगा और यहाँ आ जाएगा आर अपॉन हंड्रेड। तो इसको काटा हमने बीस, तो आर आएगा बीस परसेंट। अभी लेकिन ये बीस परसेंट किसके लिए निकला है, ये हाफ ईयरली के लिए निकला है, हमें आंसर देना है ईयरली के लिए। तो जो इंटरेस्ट बनेगा आपके पास वो आ जाएगा ट्वेंटी इंटू में टू, यानी forty percent half yearly per annum. पूरे साल का जो इंटरेस्ट होगा वो चालीस परसेंट होगा।
क्वेश्चन नंबर 17 में कहता है what rate percent per annum compound interest would rupees 80,000 amount to rupees 88,200 in 2 years. किस रेट परसेंट से जो हमारा पैसा है अस्सी हज़ार रुपये वो इतना हो जाएगा दो साल के अंदर। तो यानी क्वेश्चन जैसे हमने अभी तक हमने किया उसी की तरह करना है आपको। ये interest being compounded yearly, also find the amount after 3 year at the above rate of compound interest. और फिर उसके बाद का आगे का हमें बताना है कि तीन साल के बाद कितना हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं, पहले तो रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालते हैं। तो उसके लिए हम सेम यही तरीका यूज़ करेंगे। अभी ये टोटल अमाउंट आ गया, ये प्रिंसिपल आ गया, वन प्लस में आर अपॉन हंड्रेड, ये दो साल का था तो इसको आप इधर लाओगे, दो जीरो तो ये कैंसिल करो ही करो। अब देखो ये तो किसी का स्क्वायर नहीं बनता, लेकिन अगर हम इसको काट देते हैं तो फिर ये स्क्वायर बन जाता है। तो फोर फोर वन बनेगा ट्वेंटी वन का और ये आ जाएगा ट्वेंटी का। तो यहाँ से रह गया twenty one upon twenty, one plus R upon hundred. One को यहाँ ला के माइनस करोगे तो वन अपॉन ट्वेंटी रह जाएगा। तो आर आ गया हमारे पास पाँच परसेंट। अब हमसे पूछा उसने अमाउंट आफ्टर थ्री ईयर। अब तीन साल का हम अमाउंट निकालें, अगर हम अमाउंट वाला फार्मूला, यही वाला फार्मूला यूज़ करेंगे तो आर की जगह हमें दो, एन की जगह दो की जगह तीन रख के हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। प्रिंसिपल हमारे पास ये है, लेकिन हम उससे करेंगे तो लेंदी पड़ेगा। हम इसका अब हमें क्योंकि एक साल का निकालना है, एक साल का निकालना है तो हम सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला लगाते हैं ना खाली। दो साल के बाद हमारे पास अमाउंट इतना इकट्ठा हो गया है, दो साल के बाद जो ये पैसा था ना वो इसमें कन्वर्ट हो गया है, यानी जब थर्ड ईयर की बात आएगी तो उसके लिए प्रिंसिपल अमाउंट ये बनेगा। तो जब आप इंटरेस्ट निकालोगे थर्ड ईयर के लिए, इंटरेस्ट फॉर थर्ड ईयर, तो उसमें सीधा सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला आप लगा दो, ये प्रिंसिपल और रेट की जगह हमने अभी निकाला ये रेट पाँच परसेंट, टाइम रखना है आपको एक साल, तो ये तरीका आपको आसान पड़ेगा। पाँच दूनी दस, पाँच अट्ठे चालीस और एक इकतालीस, पाँच अट्ठे चालीस और चार चवालीस, तो इतना इंटरेस्ट इसमें और ऐड कर देना, तो अमाउंट आपका बन जाएगा टोटल eight eight two zero zero में फोर फोर वन जीरो ऐड कर दो, तो जीरो वन छः चार बारह, ninety two thousand and six hundred ten rupees ये टोटल अमाउंट बन जाएगा तीन साल के बाद। क्वेश्चन नंबर एटीन में कहता है certain sum amount to rupees this after three year and this after four year, find the interest rate and the sum.
ये कहता है कि जो तीन साल है ना, तीन साल के बाद अमाउंट इतना हो गया और चार साल के बाद अमाउंट इतना हो गया, तो आपको इंटरेस्ट रेट बताना है और सम बताना है। तो तीन साल के बाद पैसा हमारे पास इकट्ठा हो गया इतना आया, उसके एक साल बाद यानी चार साल बाद टोटल पैसा इतना हो गया, यानी उस एक साल के दौरान इंटरेस्ट कितना बना, ठीक है, इंटरेस्ट फॉर फोर्थ ईयर, उस चार साल के दौरान इंटरेस्ट बना हमारा, इसमें से ये माइनस करो तो माइनस करोगे आ जाएगा six, fourteen minus six eight, seventeen minus eight nine और सिक्सटीन माइनस नाइन सेवन। तो ये आपके पास एक साल का इंटरेस्ट बना चौथे साल का। उस चौथे साल का प्रिंसिपल कितना था, प्रिंसिपल फॉर फोर्थ ईयर, जो तीन साल के एंड में था, तीन साल के एंड में ये अमाउंट था, तो ये चौथे साल का प्रिंसिपल है। अब यहाँ पर आप सिंपल इंटरेस्ट वाला फार्मूला लगाओ तो इंटरेस्ट आपके पास आ गया seventy nine point eight six, principal आपके पास आ गया seven nine eight point six zero, rate हमें पता नहीं है और टाइम एक साल का है तो एक रखो डिवाइडेड बाय ज़ीरो। तो इसका डेसिमल आप हटाओगे हंड्रेड और आ जाएगा और इसका डेसिमल हटाओगे हंड्रेड यहाँ से आ जाएगा। इस हंड्रेड से ये हंड्रेड कैंसिल कर दो और यहाँ देखो सेवन नाइन एट सिक्स है, ये seven nine eight six zero है, तो इसको मैं इससे कैंसिल करता हूँ और ये पूरा कैंसिल हो जाएगा, इससे आर आ जाएगा आपके पास टेन परसेंट। तो आर तो हमने निकाल दिया, ठीक है। एंड द सम, सम मतलब प्रिंसिपल निकालना है। अब प्रिंसिपल निकालना पड़ेगा आपको अमाउंट वाले फार्मूले से ही। अब उसमें आप तीन साल भी ले सकते हो और चार साल का भी ले सकते हो, जैसा भी कन्वीनियंट लगे हमें, क्योंकि अमाउंट का जो फार्मूला है हमारे पास ये होता है प्रिंसिपल वन प्लस में R upon hundred raise to power N. तो अगर मैं तीन साल का अमाउंट लेता हूँ तो ये अमाउंट आ गया seven nine eight point six zero. Principal हमें इसका निकालना है, आर हमने निकाल ही लिया है और पावर ले लेंगे तीन। अगर वो वाला अमाउंट लोगे तो पावर लेनी पड़ेगी आपको चार, दोनों से कैसे भी से निकाल लो। तो अब यहाँ से इसका डेसिमल हमने हटाएंगे, यहाँ से आ जाएगा ये दस और एक ग्यारह, इसकी पावर तीन, तो सेवन नाइन एट सिक्स अपॉन में टेन इक्वल्स टू पी, ट्वेल्व का इलेवन का क्यूब करेंगे तो आएगा one three three one divided by one thousand, इससे ये कैंसिल है। अगर छः से हम इसको काटें, देखो सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स थ्री ज़ा एटीन प्लस वन नाइनटीन, सिक्स वन ज़ा सिक्स और वन सेवन, यानी ये पूरा का पूरा सिक्स से कैंसिल हो रहा है। और इसको यहाँ मल्टीप्लाई करोगे तो पी आ जाएगा आपके पास छः सौ। तो प्रिंसिपल अमाउंट है हमारा छः सौ और रेट ऑफ इंटरेस्ट है इसका दस परसेंट।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। 19 में इसने बोला कि in what time will rupees this amount to rupees this at 4% per annum compound interest. अब यहाँ पर टाइम निकालना है, जैसे पीछे हमने इंटरेस्ट वाले क्वेश्चन करें ऐसे ही करना है, लेकिन बस यहाँ पर टाइम निकालना है। तो अमाउंट आपके पास इतना, प्रिंसिपल इतना है, अमाउंट इतना है, तो अमाउंट की जगह आप ये रखो, प्रिंसिपल की जगह आप ये रखो, 1 प्लस में आर की जगह 4% हो गया और टाइम आपको निकालना है। इसको इधर लाओ, 17576 15625, आ जाएगा 25 और एक 26। अब यहाँ पर जो बेस है 26/25, तो यहाँ पर भी वही बेस होना चाहिए। अब अगर आप 25 का अगर आप क्यूब करते हो, 25 का अगर आप क्यूब करते हो तो ये आता है 15625। तो यानी इस 26 का क्यूब करोगे तो ये डेफिनेटली आ रहा होगा, चेक कर लेना आप निकाल के एक बार। तो 26/25 का अगर हम क्यूब करेंगे ऐसे, क्योंकि दोनों का बेस यहाँ पर सेम है तो इसकी जो पावर है ये भी सेम हो जाएगी, तो एन आ जाएगा इसमें 3, तो 3 साल का टाइम होगा। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं तो
नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है question number 20, rupees 16,000 invested at 10% per annum compounded semi annually amount to rupees this, find the time period of investment. यानी आपको प्रिंसिपल दे रखा है 16,000, रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है 10%, कंपाउंडेड क्योंकि सेमी एनुअली हो रहा है तो इसको 2 से डिवाइड कर देंगे 5%, और जो अमाउंट है वो आपको दे दिया इसने 18522, और जो टाइम पीरियड है, टाइम जो है इसका, उसको आपको वैसे तो एन लेते हैं नॉर्मली, कि यहाँ पर सेमी एनुअली हो रहा है तो इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो टाइम को लेना है आपको 2n। अब यहाँ पर जो फार्मूला उसके अकॉर्डिंग वैल्यूज रखते जाओ, 18522, प्रिंसिपल आ गया 16,000, 1 प्लस में आर अपॉन में 100 रेज टू पावर 2n, तो 18522 इसको नीचे ले आओ, इधर आ जाएगा 20 और 1 21, इसकी पावर है 2n। तो यहाँ पर देखो अगर आप इसको कैंसिल कर लेते हो तो 2 से ये कैंसिल हो जाएगा, 2 से ये कैंसिल हो जाएगा, 2 दूनी 4, 2 छः बारह, 2 एक कम 2, तो ये 9261 होता है 21 का क्यूब और ये होता है 20 का क्यूब। तो इसको लिख लेते हैं 21 अपॉन 20 का क्यूब, यहाँ पर 21 अपॉन 20 की पावर है 2n, तो दोनों को आप कंपेयर करेंगे तो 3 की जो वैल्यू है 2n के बराबर है, यानी n आ जाएगा 3/2, 3/2 का मतलब 1.5 ईयर, तो ये आपका टाइम आ जाएगा 1.5 ईयर।
इसमें रेट अलग अलग दे रखा है। What sum will amount to rupees this in two year at compound interest if the rates are this and this. कह रहा है कितना पैसा आप लगाओगे दो साल के लिए कि वो इतने में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसमें जब रेट अलग अलग दिया होता है तो फार्मूला हम ये वाला लगा लेते हैं, वन प्लस में R one upon hundred, one plus R two upon hundred, क्योंकि दो साल हैं तो इतना ही रखते हैं, तीन साल होगा तो एक ब्रैकेट और आ जाएगी। तो अमाउंट आपको दे दिया इसने two seven eight two point five zero और प्रिंसिपल अमाउंट आपको निकालना है। आर हमें पहला दिया हुआ है पाँच, दूसरा दिया हुआ है सिक्स। इसका डेसिमल आप हटा दोगे तो ये भी हो जाएगा हंड्रेड, यानी two seven eight two five zero divided by hundred equals to P. बीस और एक इक्कीस, यहाँ तो पूरा नहीं कटेगा इससे, दो से काट दिया, पचास और तीन तिरपन। तो यहाँ पर देखो ये दो जीरो जो हैं इन दोनों से कैंसिल हो गई और तो यहाँ कुछ कटेगा नहीं। टू और फाइव को यहाँ लाओ, two seven eight two five zero two five और यहाँ पर आ गया ट्वेंटी वन और फिफ्टी थ्री। अब इसको कैंसिल करो जितना हम कर सकते हैं। तो पहले थ्री से काट लेते हैं इसको, थ्री से इसको काटेंगे तो आएगा थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। थ्री से इसको काटा, फिर सेवन से भी देखते हैं इसको कट रहा होगा, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। फिफ्टी थ्री से क्या ये कटेगा पूरा? अगर मैं इसको फिफ्टी थ्री से डिवाइड करके देख लेते हैं कटेगा या नहीं कटेगा। दो से करो, पाँच से करो, एक जीरो बचेगा वो इधर आ जाएगा, तो टू फिफ्टी पे ये कैंसिल हो गया। अब टू फिफ्टी को टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो पी आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास ट्वेंटी टू। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में कहता है sum of money is invested at compound interest payable annually, the interest in the two successive year is this. दो लगातार साल हैं, कोई से भी दो लगातार साल हैं, उन दो लगातार सालों में इंटरेस्ट हमारा मतलब पहले साल का इतना इंटरेस्ट है, अगले साल का इतना इंटरेस्ट है। तो यानी उस एक साल का, जैसे मान लो ये चौथा साल है, ये पांचवा साल है, कुछ भी मान लो, तो उस, उस साल का इंटरेस्ट कितना बनेगा, इंटरेस्ट फॉर वन ईयर।
तो उसके लिए 240 में से 225 आप माइनस कर दो तो 15 रुपये बन गया इंटरेस्ट। उस साल का प्रिंसिपल ये रहेगा क्योंकि इंटरेस्ट होने के बाद ये ऐड होगा। तो यहाँ से जब फार्मूला आप लगाओगे, सिंपल इंटरेस्ट वाला ही फार्मूला लगाओ। सिंपल इंटरेस्ट वाला फार्मूला होता है हमारे पास पी आर टी अपॉन में 100। तो इंटरेस्ट बन गया 15 रुपये, प्रिंसिपल आएगा 225, रेट हमें निकालना है और टाइम हो जाएगा एक साल। तो इसको इधर लाओ, 15 इंटू में 100, 225, तो 15 15 225 होता है। फिर 5 से काट दो, 3 से अगर आप इसको डिवाइड करोगे तीन छः अट्ठारह और 2, यानी आर आ जाएगा six and two by three percent. Question number 23 में कहता है the difference between the compound interest for a year, यानी एक साल का compound interest payable half yearly, half yearly payable हो रहा है तो एन हो जाएगा 2, and the simple interest on a certain sum of money lent out at 10% R ये दे रखा है for a year is rupees 15। अब क्योंकि वो हाफ ईयरली काउंट कर रहा है ना, तो हाफ ईयरली की वजह से जो टाइम होगा हमारा वो एक साल नहीं रहेगा, वो 2 में कन्वर्ट हो जाएगा, और जो रेट है वो 10% ना होकर वो हो जाएगा 5%। अब दोनों के बीच का आपको डिफरेंस दे रखा है सी आई माइनस एस आई, ये दे रखा है आपको 15। तो सी आई का फार्मूला लगाओगे प्रिंसिपल 1 प्लस में रेट अपॉन 100, इसकी पावर 2 माइनस 1, और एस आई आ जाएगा आपके पास प्रिंसिपल इंटू में रेट इंटू में time divided by 100 equals to 15। P इसमें भी है, पी इसमें भी है, पी को तो कॉमन निकाल दो, बाकी इसको सॉल्व करो। 20 और एक 21 बटे 20, इसकी पावर हो जाएगी 2, फिर माइनस यहाँ से आ जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, केवल 1 अपॉन टेन। इसका आप स्क्वायर करोगे आ जाएगा 441 अपॉन में 400 minus one minus one upon ten. Four hundred LCM हो गया, इधर 441, इधर 400, इधर 40। तो 441 में से 400 माइनस करोगे 41 आ जाएगा, 41 माइनस 41 बचेगा, तो ये बचेगा 1 अपॉन में 400 इक्वल्स टू 15। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, पंद्रह चौक साठ, यानी छः हज़ार रुपये प्रिंसिपल आ जाएगा।
ट्वेंटी फोर्थ में कहता है कि the simple interest on a certain sum for three year is rupees this and the compound interest on the same sum, principal same है, एट द सेम रेट, रेट भी सेम है, for two year is rupees this, find the rate of interest and the principal. तो स्टार्टिंग में कह रहा है the simple interest on a certain sum is this. तो सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला लगाते हैं टू टू फाइव, प्रिंसिपल हमें पता नहीं है, रेट भी हमें पता नहीं है, टाइम तीन साल का दे रखा है, डिवाइडेड बाय हंड्रेड। तो तीन से आप इसको काट दो तो पी आर की जो वैल्यू है ये आ गई सेवेंटी फाइव हंड्रेड। और Compound Interest इसी प्रिंसिपल के ऊपर, Compound Interest अगर हम निकालते हैं दो साल का तो वन फिफ्टी थ्री है। तो फार्मूला Compound Interest का हो गया पी वन प्लस में R upon hundred raise to power two minus one is equals to one fifty three. दोनों इक्वेशन को ना डिवाइड कर दो। डिवाइड इसलिए करेंगे क्योंकि पी से पी कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से बचेगा आर, यहाँ से आ जाएगा one plus R upon hundred की power two minus one is equals to seven five zero zero upon में वन फिफ्टी थ्री। अब इसको सिंप्लीफाई करके हम आर की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ये आ जाएगा वन फिफ्टी थ्री आर, ये इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो वन प्लस में आर अपॉन हंड्रेड की पावर टू माइनस वन इंटू में सेवन फाइव ज़ीरो ज़ीरो। इसका ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाओगे तो ए का स्क्वायर फिर बी का स्क्वायर करेंगे, फिर टू ए बी करोगे तो हो जाएगा आर अपॉन में फिफ्टी माइनस वन इंटू में सेवन फाइव ज़ीरो ज़ीरो। इससे ये हो जाएगा कैंसिल। इसका आप एलसीएम लो, एलसीएम लोगे टेन थाउजेंड आ जाएगा, इसको इसको काटोगे तो दो सौ आएगा, दो ज़ीरो से ये दो ज़ीरो कैंसिल कर दो, पच्चीस से इसे काट दो और पच्चीस से इसे काटो, चार को यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करो, चार तीन बारह, चार पंजे बीस और एक इक्कीस, चार और दो छः, और थ्री से इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, three R square six hundred R. इसको इधर लेकर आओगे तो आ जाएगा twelve R equals to three R square, three से कैंसिल हो जाएगा फोर पे, एक आर भी हो जाएगा कैंसिल, आर आ गया हमारे पास चार, आर को आप यहाँ पुट करोगे तो पी इंटू में R equals to seventy five hundred.
तो 7500 को आप चार से डिवाइड कर दोगे, चार एकम चार, चार अठे बत्तीस, चार दूनी आठ, चार सत्ते अट्ठाईस और चार पंजे बीस, तो वन एट सेवन फाइव ये आ जाएगा आपका प्रिंसिपल, वन एट सेवन फाइव। ठीक है जी। तो इसी क्वेश्चन के साथ ही आज की जो वीडियो है उसको हम यहीं पर फिनिश करते हैं। अभी इस एक्सरसाइज के बारह क्वेश्चन और हैं तो उसको नेक्स्ट वीडियो के अंदर करते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.